Hello everyone, welcome to EAD online classes. एक बार और डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए गवर्नमेंट जॉब आई है और मैं आपके सामने लेकर आया हूँ नोटिफिकेशन। तो आप देख लीजिए, बढ़िया नोटिफिकेशन है, गवर्नमेंट जॉब है, परमानेंट जॉब है, तो आप आसानी से इस जॉब को भी फिल कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपके पास डिप्लोमा की डिग्री है या डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग आपने कर रखा है, तो ये कहाँ से जॉब है, कौन से गवर्नमेंट जॉब है, कौन से पीएसयू में जॉब है, तो इसमें बात करेंगे भारत electronics लिमिटेड की बीईएल की तरफ से ये जॉब आई है, परमानेंट जॉब है। ठीक है, गाजियाबाद डिवीजन में पोस्टिंग होगी आपकी। तो मैं आपको बता देता हूँ फटाफट, बीईएल की जो गवर्नमेंट जॉब है ये आठ तारीख को यानी आठ जनवरी को इनका नोटिफिकेशन आया है। तो इसमें बात करते हैं, सबसे पहले अगर देखेंगे तो इन्होंने ईएटी की जॉब निकाली है, इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी। ठीक है, इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनी की जो जॉब है, अगर आप इसको देखेंगे ध्यान से तो इसमें कहा गया है कि तीन साल का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। तीन साल का electronics में चल सकता है, electrical में और मैकेनिकल में। तो electronics के लिए सात पोस्ट हैं, electrical के लिए तीन है, कम है, लेकिन मैकेनिकल के लिए बारह है। तो बेसिकली ये electronics की कंपनी है, तो ऑब्वियस है कि electrical के लिए पोस्ट थोड़ी कम हो सकती है, तो ये बारह है। ठीक है, ये ग्रेड पे स्केल अगर आप देखोगे तो ग्रेड पे स्केल इन्होंने बता दिया है कि चौबीस हजार पांच सौ तीन परसेंट से लेके नब्बे हजार ये, और बाकी जो है, बाकी अगर आप देखेंगे ध्यान से तो कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो लगभग पचास हजार आपके हाथ में आएगा, पचास के आसपास, और ये आपका सिक्स पॉइंट सेवन सेवन लैक्स का सीटीसी बनेगा, तो पचास हजार के आसपास आपके हाथ में आएगा। ठीक है, कट कटा के, तो सीटीसी भी अच्छा ही है, कम नहीं है, और बढ़िया जॉब है ये। तो अब आगे बात कर लेते हैं, इसमें एक और जॉब इसमें पूछी गई है, एक और जॉब पूछी गई है। ठीक है, उसमें क्या कहा गया है, ठीक है, उसमें कहा गया है कि अगर आपके पास आईटीआई भी है, तो अगर आप आईटीआई भी कर रखे हैं, ठीक है, आईटीआई भी अगर आपके पास है तब भी आप जा सकते हो। तो आईटीआई में इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक्स की, electrical में आईटीआई है या फिटर, तो इसमें दस है, electrical के लिए दो हैं और electronics मैकेनिक्स की बारह है। तो इसमें आईटीआई के लिए भी 5.94 का सीटीसी है, लगभग 45,000 के आसपास आपकी सैलरी बन जाएगी। ठीक है ये, लेकिन यहाँ पर जैसे अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हैं तो आपको पहले ट्रेनिंग दी जाएगी। ठीक है, छः महीने की आपकी ट्रेनिंग होगी, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, छः महीने की ट्रेनिंग होगी। अगर उस ट्रेनिंग की बात करें तो उस ट्रेनिंग में भी आपको चौबीस हजार रुपये पर मंथ जो है वो दिए जाएंगे। ठीक है, अगर आपकी ट्रेनिंग होगी तो आपको चौबीस हजार रुपये पर मंथ अगर आप यहाँ देखेंगे तो will be paid on the regular basis, ये पर मंथ ईएटी में अगर आप जाते हैं। ठीक, ठीक है ये, तो इसमें अगर आपके पास तीन साल का डिप्लोमा है तो आप इसमें जा सकते हैं, तीन साल के डिप्लोमा वाले बच्चे इसमें जा सकते हैं। ठीक है ये, तो तीन साल के डिप्लोमा वाले बच्चे इसमें जा सकते हैं। मैक्सिमम एज लिमिट की अगर हम बात करेंगे तो मैक्सिमम एज लिमिट अगर आप देख लीजिए, मैक्सिमम एज लिमिट क्या हो सकती है, मिनिमम आपकी अठारह होनी चाहिए और मैक्सिमम अगर आप दे रहे हैं तो चाहे आप टेक्नीशियन के लिए जा रहे हैं चाहे ईएटी के लिए जा रहे हैं, आपकी मैक्सिमम एज अट्ठाईस ईयर होनी चाहिए। ठीक है ये, बाकी कुछ इसमें रिजर्वेशन भी है, आप रिजर्वेशन के हिसाब से भी जा सकते हैं। तो रिजर्वेशन के लिए ये है कि अगर आप नॉन क्रीमी लेयर में तो तीन साल का मिल जाएगा, शेड्यूल कास्ट है पाँच साल का, और पीडब्ल्यूडी में तो दस साल का आपको मिल जाएगा एज रिजर्वेशन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर वो आपको अपने सर्टिफिकेट दिखाने पड़ेंगे। अब इसमें बताता हूँ कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात का कि अगर आप electronics से अप्लाई कर रहे हैं, जॉब तो अच्छी है, electronics से अप्लाई कर रहे हैं तो electronics engineering या फिर electronics कम्युनिकेशन ही होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास है तो आप नहीं अप्लाई कर सकते। मैकेनिकल में मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले ही अप्लाई करेंगे, प्रोडक्शन वाले नहीं अप्लाई करेंगे। Electrical में सिर्फ electrical या electrical electronics अप्लाई करेंगे, इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल ये सब अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। टेक्नीशियन के लिए बिल्कुल साफ है कि भाई टेक्नीशियन के लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इलेक्ट्रोमैकेनिक्स कर सकते हैं, electrical कर सकते हैं और फिटर, यही चाहिए ओनली उन्होंने लगा दिया है, ओनली यही। इसके अलावा अगर कोई ब्रांच वाले अप्लाई करेंगे उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक। आगे बढ़ता हूं तो थोड़ा आपको डेट के बारे में भी बता देता हूं, ठीक है, जो डेट है। हाँ, और उससे पहले एक जरूरी जानकारी ये है कि जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो आपको अपनी फाइनल ईयर की डिग्री लगानी पड़ेगी, ठीक है, जो भी सर्टिफिकेट होंगे। और अगर आपने पार्ट टाइम कर रखा है, करस्पॉन्डेंस कर रखा है या डिस्टेंस लर्निंग से कोई भी डिग्री ले रखी है तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, अप्लाई नहीं कर सकते। उसके अलावा अगर हम आगे बढ़े और क्या जरूरी बात है इसमें वो देखते हैं। सर इसमें एक जरूरी बात ये भी है कि अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो कम से कम अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में है तो 60% होने चाहिए नंबर आपकी डिग्री में, इससे कम है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। 50% होना चाहिए एससी या पीडब्ल्यूडी के लिए। और अगर टेक्नीशियन में कर रहे हैं तो वही सेम 60% जनरल में और 50% जो है वो एससी या पीडब्ल्यूडी में होने चाहिए, नहीं तो आप नहीं कर सकते। इसके अलावा एक और बेसिक इंफॉर्मेशन इसमें आप देखेंगे जो कि बहुत जरूरी है, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया के लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऑल ओवर इंडिया के लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। इसमें वही अप्लाई करेंगे जिनको यूपी एम्प्लॉयमेंट नंबर जिनके पास होगा, जिनका रजिस्ट्रेशन यूपी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में होगा, वही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो मैं किसी अदर स्टेट से हूं और अप्लाई करूं तो आप अदर स्टेट वाले नहीं कर पाएंगे। हाँ, जिन, जिनका यूपी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में नंबर है या फिर जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा रखा है, जिन्होंने नहीं कराया है वो करा लें, भरने से पहले आपको कराना पड़ेगा, ये बहुत जरूरी है, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, ये चीज ध्यान रखिए। उसके अलावा क्या है सर, उसके अलावा यहाँ पर एक रिटन टेस्ट होगा 150 मार्क्स का रिटन टेस्ट होगा सर हमारे पास 150 मार्क्स का, जिसमें दो पार्ट होंगे। एक होगा आपका जनरल एप्टीट्यूड, ये लिख रखा है पार्ट वन, जिसमें आपका जनरल एप्टीट्यूड होगा, ठीक है, कुछ रीजनिंग होगी, और उसके साथ दूसरा रहेगा टेक्निकल का, ठीक है। ये ये तो दूसरा रहेगा सर हमारा टेक्निकल एप्टीट्यूड, जिसमें आपकी ब्रांच से 100 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, टेक्निकल और प्रोफेशनल नॉलेज से 100 क्वेश्चन आएंगे और 50 नंबर का आपका होगा जनरल एप्टीट्यूड, जिसमें general mentality, ability, aptitude, logical reasoning, data interpretation, numerical numerical वो data comprehensive and general knowledge, ये पूछा जाएगा। बाकी टेक्निकल में तो हमारा टेक्निकल रहेगा। आपको 35% दोनों पार्ट में अचीव करने पड़ेंगे सेपरेटली। पार्ट वन और पार्ट टू में 35-35% कम से कम आपके नंबर हो, इतने नंबर आपके होने चाहिए, ठीक है, नहीं तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। तो 35-35% आपको करने पड़ेंगे अगर आप जनरल में आते हैं, ठीक है। ये अब बात करते हैं हम डेट्स की, कि डेट हमारे पास क्या क्या है, ठीक है। फटाफट डेट की बात करते थे, एप्लीकेशन फीस की बात कर लेते हैं। एप्लीकेशन फीस आपको देनी पड़ेगी 250 प्लस 18% जीएसटी, यानी कि दो सौ पचानवे रुपए, ठीक है, दो सौ पचानवे रुपए। और अगर आप एस सी एस टी से हैं तो आपको कोई भी फीस नहीं देनी पड़ेगी, ठीक है, ये क्योंकि उनको एग्जेम्प्ट कर दिया गया फीस से, तो उनको कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी, ठीक है। बाकी आप फीस ऑनलाइन इस फॉर्म को भर भी सकते हैं। अब फॉर्म कैसे भरा जाएगा इस पे बात कर लेते हैं, ठीक है। फॉर्म कैसे भरा जाएगा इस पे बात कर लेते हैं। आपको फॉर्म भरने के लिए जाना पड़ेगा बेल की वेबसाइट पर। ये जो वेबसाइट है इस पर आपको जाना पड़ेगा W W dot B E L dot India, यहाँ जाके आपको फॉर्म अपना भरना पड़ेगा। तो W W dot B E L dot India इसको नोट कर लीजिए, इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम डेट की बात करें, ये जनरल इंस्ट्रक्शन है, इसको पढ़ लेंगे। इसके अलावा हम ये बात करें कि आगे हमारे पास क्या क्या है डेट की, तो सर डेट अगर देखेंगे इसमें एक बड़ा अच्छा इन्होंने बता रखा है कि जो डेट है ये, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा कि जो स्टार्ट हो गया है इसका एप्लीकेशन 8 तारीख से स्टार्ट हो गया है, 8/1/2024, और लास्ट डेट है थर्टी वन वन टू जीरो, यानी कि 31 जनवरी 2024। और फरवरी में हो सकता है आपका रिटन टेस्ट हो जाए, वो उन्होंने बोला टेंटेटिवली, ठीक है, तो ये हो सकता है। तो जितने बच्चे ऐसे हैं, देखो इसमें बीटेक वाले अलाउड नहीं है, इसमें सिर्फ डिप्लोमा वाले अलाउड है, ओनली डिप्लोमा। डिप्लोमा जिन्होंने कर रखा है या डिप्लोमा इंजीनियरिंग है वो लोग अप्लाई हैं, बीटेक वाले इसमें अप्लाई ना करें। तो फीस भी कम है, आप इसमें बीटेक वाले कोई भी अप्लाई ना करें। जिनके पास डिप्लोमा है, जिसके पास डिप्लोमा प्लस बीटेक है वो भी अप्लाई कर सकता है, लेकिन डिप्लोमा होना जरूरी है क्योंकि ये पोस्ट डिप्लोमा के बेसिस पर निकाली गई है, ठीक है। ये तो ये पीडीएफ में इसको लिंक करा दूंगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है, वहां से आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। लेकिन आप पहले ये चेक कर लें कि आप यूपी एम्प्लॉयमेंट ऑफिस में आपका रजिस्ट्रेशन है या नहीं है। अगर नहीं है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। एक अच्छी वैकेंसी है बीईएल में, और बीईएल का पेपर भी बहुत ज्यादा टफ नहीं आता, यही सिलेबस आता है जो हम लोग पढ़ते हैं डिप्लोमा में, वही सिलेबस आता है, तो आसानी से आप लोग उसको क्रैक भी कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसी और भी अपडेट जो आती रहेंगी मैं आपको देता रहूंगा। तब तक के लिए bye bye and good luck to all of you.